रात के दस बजे हैं लहरें छोटी और धीमी हैं उस जीव से मिलने का ये सबसे सही वक्त है जो दवाईयों की दुनिया में क्रांती ला सकता है समुद्री केंचुआ वैज्यानिक नाम अरे निकोला मरीना ये 35 करोड साल से प्रत्वी पर हैं ये उंगली जितने मोटे और 40 सेंटिमीटर तक लंबे हो सकते हैं इनके शरीर में कुछ ऐसा भी है जो हम इनसानों के काम आ सकता है बालू खाने वाले इन केंचुआ का खून कुछ खास तरह से काम करता है इसके लिए जिम्मेदार है खून का वो तत्व जो शरीर के अंगों को आकसीजन पहुँचाता है हीमोगलोगिन हम 20 साल से ऐसी चीज़ का इंतजार कर रहे हैं जिससे हालात बहतर हूँ अभी तक तो ऐसा कुछ हमें मिला नहीं है तो इससे हमें काफी उमीद है शुरुआत में सब मुझपर हसने लगे वो समुद्री केच्वे को गंभीरता से नहीं ले रहे थे उन्हें लगता था कि हम तो दवाईयों के जानकार हैं और अस्पताल में समुद्री केच्वे पर बात करना फिजूल है ये 25 साल पहले की बात है तब फ्रांक जाल बेहत प्रतिकूल मौसम में रहने वाले जानवरों पर शोध कर रहे थे मुझे पता था कि बीच पर ऐसे केच्वे मिलते हैं लुग वर्म अरे निकोला मरीना मेरे मन में सवाल आया कि समुद्री केच्वा छोटी और बड़ी लहरों के बीच में सांस कैसे लेता है इसका तो पता लगाया जा सकता है ये खालिस समुद्री जीव वैग्यानिक का सवाल था तो शोध करने पर मैंने पाया कि जब लहर दूर चली जाती है तो ये जीव सांस रोक लेता है ये सिर्फ पानी के भीतर ही सांस लेता है मश्लियों की तरह समुद्री केच्वा के भी गलफड़े होते हैं लेकिन मश्लियों की तरह कम पानी में दम खुटने के बजाए लोगवं सांस रोक लेते हैं पर ये मुम्किन कैसे है मैंने समुद्री केच्वा की पड़ताल की और मुझे एक खास तत्तों मिला ये लाल रक्त कोशिकाओं में नहीं होता बलकि यूँ ही खोन में बहता रहता है इसकी संद्रचना इंसानी हीमोग्लोबिन से काफी मिलती जुलती है फ्रांस के ब्रेस्ट में युनिवर्स्टी हॉस्पिटल यानि कले मूर यहां ट्रांस्प्लांट फिजिशियन यानि अंग प्रत्यारोपन के विशेशग्य है वो समुद्री केंचूओं के फायदे को समझने में जुटे है समुद्री केंचूओं का हीमोग्लोबिन बहुती खास है क्योंकि ये कोशिकाओं तक ऑक्सीजन ले जा सकता है इसका सबसे पहला फायदा तो अंग प्रत्यारोपन में हो सकता है क्योंकि ट्रांस्प्लांट करते समय अंगों को ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत होती है ट्रांस्प्लांट में काम आना तो बस शुरुवाती खयाल है सैध्धानतिक तोर पर तो समुद्री केचुए का हिमोगलोबिन शरीर के हर उस अंग में काम आ सकता है जहां औकसीजन की कमी हो ये एनिमेशन दिखाता है कि ये हिमोगलोबिन काम कैसे करेगा इंसान की रक्त कोशिकाओं में मिलने वाले हिमोगलोबिन की तुलना में समुद्री केचवे का हिमोगलोबिन 40 गुना ज्यादा ऑक्सिजन पहुँचा सकता है ये इंसान की रक्त कोशिका से बहुत छोटे होते हैं तो अगर कोई नस सिकुड़ गई हो या ब्लॉक हो गई हो तब भी ऑक्सिजन की सप्लाई जारी रह सकती है। मिसाल के तौर पर ये स्ट्रोक के इलाज में कामा सकता है। साथ ही अगर कोई जक्म बहुत धीरे भर रहा हो या कोरोना जैसा संक्रमन होने पर शरीर में ऑक्सिजन की कमी हो जाए उसमें भी ये कारगर हो सकता है। देखे, बहुत सारे कामों में इस्तिमाल हो सकता है और इसके पीछे ऑक्सिजन ले जाने वाले वे अडू हैं जो इस नन्हिस से जानवर के शरीर में हमें मिलते हैं। शायद अरे निकोला मरीना हमारे लिए बस बालू ही नहीं बलकि और भी बहुत कोई छोड़ते हैं।